अगर मैं कहूँ कि आप एक website बना सकते हैं वो भी बिना एक रुपया खर्च करे, आपका कोई बिजनेस है, आप स्टूडेंट हैं या आपको कोई भी टेक्निकल नॉलेज नहीं है website डिज़ाइनिंग के बारे में, तब भी आप एक website बना पाएंगे, वो भी बिना अपनी जेब से एक रुपया खर्च किए। तो इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि आपको अगर कोई भी टेक्निकल नॉलेज नहीं है, आप एक विद्यार्थी हैं और आप सीख रहे हैं कि एक website Kaise banaye जाती है, आपका एक छोटा सा बिजनेस है और आप एक छोटी सी website बनाकर लोगों को अपने व्यवसाय के बारे में बताना चाहते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए है। तो इस वीडियो में बहुत ही सिंपल और एक बहुत आसान सा तरीका मैं आपको बताने वाला हूं। आपके घर में चाहे कोई बच्चा हो, चाहे कोई बड़ा हो, चाहे कोई बुजुर्ग हो, और अगर वो सीखना चाहता है एक website बनाना, तो ये वीडियो आपके लिए है। मैं Abhimanyu Bhardwaj एक डिजिटल एजुकेटर हूं जो पिछले 12 साल से ऑफलाइन और पिछले 9 साल से लगातार ऑनलाइन कंप्यूटर एजुकेशन दे रहा हूं, जिसके लिए यूट्यूब की तरफ से मुझे एक गोल्ड और 4 सिल्वर प्ले बटन दिए जा चुके हैं। और मेरा मिशन है पूरे इंडिया को हिंदी शुद्ध सरल भाषा में कंप्यूटर एजुकेशन प्रोवाइड कराना। तो जब भी हम website बनाने के बारे में सोचते हैं तो हमारा पाला इन दो शब्दों से ज़रूर पड़ता है। पहला तो डोमेन नेम और दूसरा होस्टिंग सर्विस। और बहुत लोगों के लिए शब्द बड़े कंफ्यूजिंग होते हैं, तो बहुत सरल तरीके से मैं पहले इन शब्दों को आपको समझा दूं, फिर डिजाइनिंग के बारे में बात करता हूं। तो देखो, अगर वेब और साइट को हम दो अलग अलग शब्दों में बांट दें तो वेब का मतलब हो गया इंटरनेट और साइट का मतलब हो गया इंटरनेट पे एक जगह। तो देखो, होस्टिंग और डोमेन को हम इस तरह से समझेंगे। होस्टिंग का मतलब मैं आपको बहुत अच्छे तरीके से समझा देता हूँ। होस्टिंग होती है एक ऐसी जगह इंटरनेट पे जहां पर आप अपना सामान रखते हो। ये बिल्कुल वैसे ही होती है जैसे किसी मॉल में जाकर आप या किसी मार्केट में जाके आप एक दुकान खोलने के लिए जगह लेते हो। आपका जो भी बिजनेस होगा आप उसके लिए कहीं भी जाके एक जगह खरीदोगे या रेंट पे लोगे और वहाँ पे अपना सामान या अपना बिजनेस सेटअप करोगे। तो बिल्कुल ऐसे ही इंटरनेट की अगर मैं बात करूँ तो इंटरनेट पर जो भी आप डेटा डालने वाले हो, जो भी डेटा अपलोड करने वाले हो, जो भी अपना इन्फॉर्मेशन देने वाले हो, उसको रखने के लिए भी एक जगह की ज़रूरत होती है और बस इसी जगह को हम होस्टिंग कहते हैं। तो यहाँ पे भी आपको अपनी जो इन्फॉर्मेशन है वो रखनी है website की, जैसे किसी दुकान में जाके आप सामान रखते हो। तो अब बात करते हैं डोमेन नेम की। तो जब भी आप कोई दुकान खोलते हो, जब भी आप कोई बिजनेस ओपन करते हो, तो वहाँ पे उसके ऊपर एक होर्डिंग ज़रूर लगाते हो कि भाई ये शर्मा फूड कंपनी है या ये आ, कोई स्कूल है या ये किसी और चीज़ का बिजनेस है, ताकि लोग उसको उसके नाम से जानें। तो जो होर्डिंग आप अपने दुकान या बिजनेस के ऊपर लगाते हो, वैसी एक होर्डिंग होती है website के लिए भी, जिसे हम कहते हैं डोमेन नेम। डोमेन नेम जब भी कोई टाइप करता है तो आपकी website पे पहुंच जाता है। तो डोमेन और होस्टिंग आपके समझ में आ गए होंगे आशा करता हूं, और अगर नहीं आए हो तो नीचे कमेंट करके ज़रूर पूछ लीजिएगा और अच्छे से मैं आपको समझा दूंगा। तो ये तो हो गया डोमेन और होस्टिंग। तो अगर आप बिल्कुल नए हो, बिगनर हो, तो फ्री में एक website डिज़ाइन करना कैसे शुरू करते हैं, चलिए अब चलते हैं अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पे।
तो सबसे पहले अपना एक जीमेल आईडी बना लीजिए, अगर पहले से है तो आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं, आप अपना website बनाना शुरू कर सकते हैं। तो गूगल पे जाइए और यहाँ पे टाइप करिए गूगल साइट, और यहाँ पे आपको यहाँ पे जाना है साइट्स डॉट गूगल डॉट कॉम पे, इस पे आपको क्लिक करना है।
जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा आपके सामने। यहाँ पे आपको ब्लैंक का ऑप्शन दिखाई देगा और उसके अलावा कुछ टेम्पलेट्स आपको और दिखेंगे। वैसे टेम्पलेट से वेबसाइट बनाना बहुत आसान है, लेकिन मैं ब्लैंक से शुरू करूंगा ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो देखो, ये गूगल साइट क्या है, गूगल का एक प्रोजेक्ट है जहाँ पे आप फ्री में वेबसाइट बना सकते हो और अगर आपको अगर कुछ पैसे खर्च भी करने हैं बाद में अगर आपको लगे तो आप सिर्फ एक डोमेन खरीद कर भी अपने वेबसाइट को प्रोफेशनली रन कर सकते हो। सो ये एक बहुत अच्छा तरीका है free website बनाने का। यहाँ पे आपको जाना है, यहाँ पे जो होस्टिंग सर्विस है वो गूगल की आपको मिलती है, बिल्कुल फ्री मिलेगी, आपको उसका एक भी रुपया नहीं देना है, टेम्पलेट का आपको एक भी रुपया नहीं देना, बहुत सारी चीज़ें आपको यहाँ पे फ्री में मिल जाएंगी। सो ब्लैंक पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे जैसे आप ब्लैंक पे क्लिक करोगे तो आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पे आपको टूर आएगा, टूर को आप क्लोज कर दो क्योंकि अभी मैं पूरी आपको ट्रेनिंग देने वाला हूँ, यहाँ आप क्या क्या कर सकते हो। तो सबसे पहले यहाँ पे अनटाइटल्ड साइट लिखा हुआ है, आपको यहाँ पे अपनी वेबसाइट का नाम देना है। उदाहरण के लिए मैं यहाँ पे एक वेबसाइट जो बनाने वाला हूँ वो वेबसाइट है शर्मा जी के जनरल स्टोर की। अब जनरल स्टोर में क्या-क्या चीज़ें होती हैं, क्या-क्या सर्विसेज शर्मा जी देने वाले हैं, वो अपने वेबसाइट के माध्यम से लोगों को बताएंगे। और वही हमारे वेबसाइट का एक उद्देश्य होता है कि हमारी एक ऑनलाइन ऐसी उपस्थिति होती है जिससे हम लोगों को अपनी सर्विसेज के बारे में जानकारी देते हैं। कुछ लोग कहेंगे ब्लॉगर पे भी वेबसाइट बनती है। देखो, ब्लॉगर का उद्देश्य अलग है और एक वेबसाइट का उद्देश्य अलग है, दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं। ब्लॉगर एक डिजिटल डायरी की तरह काम करता है जहाँ पे डेली आप अपने थॉट्स को अपलोड कर सकते हो, डेली एक नई जानकारी दे सकते हो। लेकिन वेबसाइट जो है वो आपकी विजिटिंग कार्ड की तरह काम करता है, आपकी सर्विसेज को दिखाता है और उसमें लिमिटेड पेजेस आप लगाते हो। ब्लॉगर पे पेज बनाने की कोई लिमिट नहीं है, वहाँ डेली आप एक आर्टिकल अपलोड करते हो, तो वो एक अलग चीज़ है और ये एक अलग चीज़ है। और गूगल की है तो इसमें आपको बहुत सारी अच्छी अच्छी चीज़ें मिलने वाली हैं। यहाँ पे हम देने वाले हैं नाम शर्मा जनरल स्टोर और यहाँ पे आप देखो कि वेबसाइट का अपने आप एक नाम आ गया है। अगर शर्मा जनरल स्टोर का कोई लोगो है तो भी आप यहाँ से उस लोगो को अपलोड कर सकते हो। तो लोगो अगर आपके पास है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं है तो आप लोगो बना लीजिए। उसके बाद बात आती है इस पेज की जो आपको सबसे ऊपर दिख रहा है। इस पेज की जो थीम है उसको अगर आप चेंज करना चाहो तो कर सकते हो। इसको यहाँ से आपको क्लिक करना है चेंज इमेज पे जाके। तो दो चीज़ें हैं, या तो आपका कोई अपना खिंचा हुआ फ़ोटो हो, कैमरे से आपने खींचा हो तो आप उसको यहाँ से अपलोड कर दो और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा सेलेक्ट इमेज का, इस पर क्लिक करो तो यहाँ पे आपको बहुत सारी इमेज मिल जाएंगी। आपके शॉप से रिलेटेड कोई, आपके बिजनेस से रिलेटेड अगर आपको कोई इमेज लगती है तो आप यहाँ से सेलेक्ट कर लो और उसको वहाँ पे अपलोड कर दो। तो यहाँ पर मेरे पास एक इमेज है, मैं यहाँ से कंप्यूटर से उसको अपलोड कर देता हूँ। ये इस तरह की एक इमेज आ गई। उसके बाद यहाँ पे आप अपने पेज का टाइटल डाल सकते हो। तो अगर आप चाहो कि आपको यही टाइटल यहाँ पे डालना है तो भी आप यहाँ पे डाल सकते हो। तो मैं यहाँ पे भी शर्मा जनरल स्टोर टाइप कर देता हूँ।
ये देखो मैंने यहाँ पे शर्मा जनरल स्टोर टाइप किया। अब आप इसका कुछ फॉन्ट वगैरह आपको चेंज करना हो, उसका साइज़ बढ़ाना हो तो सारे ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। तो यहाँ से हम कुछ साइज़ इसका बढ़ा देते हैं। ये हमने इसका 24 की जगह इसको कर देते हैं 48, और यहाँ पे इसको आप सेंटर कर सकते हो। बिल्कुल एम एस वर्ड की तरह ही सारी चीज़ें होनी है। यहाँ से आप फॉन्ट चेंज कर सकते हो, जो भी फॉन्ट आपको अच्छा लगे वो फॉन्ट आप यहाँ से लेके इस तरह से लगा सकते हो। सो ये आपका मैंने यहाँ पे टाइटल बना दिया है। अब यहाँ पे देखो एक चीज़ और हमको मिल रही है, हेडर टाइप। तो ये यहाँ पे जब हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे चार तरह के हेडर टाइप मिलेंगे। पहला कवर, दूसरा लार्ज बैनर, तीसरा बैनर और टाइटल ओनली। तो पहले अगर कवर पे क्लिक करेंगे तो आपको फुल साइज अपने वेबसाइट के ऊपर इस तरह का फोटो दिखेगा। लार्ज बैनर पे क्लिक करेंगे तो जैसे अभी आ रहा था वैसे दिखाई देगा। बैनर पे क्लिक करेंगे तो थोड़ा छोटा हो जाएगा और टाइटल पे क्लिक करेंगे तो ये बिल्कुल छोटा हो जाएगा। अच्छा, वो वाइट कलर से लिखा है ना, इस वजह से नहीं दिख रहा है। अगर इसका कलर आप चेंज कर दोगे तो दिखने लग जाएगा। सो, दोबारा से हम हेडर टाइप पे जाके इसको बैनर पे या लार्ज बैनर पे हम सेलेक्ट कर लेंगे। सो, ये हमारे वेबसाइट का एक मेन हेडर हो गया। तो यहाँ पे आप देख रहे हो कि एक ऑप्शन आपको मिलता है रीडेबिलिटी का। जैसे इस पर क्लिक करोगे आप तो पीछे की जो इमेज है वो ब्राइट हो जाएगी, और इस पर दोबारा से क्लिक करोगे तो पीछे की जो इमेज है वो हल्की सी उसका जो ब्राइटनेस है कम हो जाएगा और जो आपका लेटर है वो आपको साफ-साफ दिखाई देता रहेगा। अच्छा, इसको आप चाहो जैसे भी उठा के रख सकते हो, साइड में रखना है साइड में रख लो, सेंटर में रखना है सेंटर में रख लो। तो ड्रैग एंड ड्रॉप करके आप अपने ये जो टेक्स्ट है इसको कहीं भी ले जा सकते हो।
क्या आपको पता है कि आप ये वीडियो देखने के बाद आप में से कोई पाँच लकी लोग अपना साढ़े सात हज़ार रुपये का फ़ायदा कर सकते हो हमारे सारे प्रीमियम पेन ड्राइव कोर्सेज पर। चलिए जल्दी से समझा देता हूँ।
तो आपको करना क्या है, आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में जाना है। यहाँ पर आपको Join Pandrive Course का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इससे आप पहुंच जाएंगे हमारी ऑफलाइन पेन ड्राइव कोर्स की वेबसाइट पर। यहाँ पर आपको एक पेन ड्राइव कोर्स दिखाई देगा, A to Z computer mastery course. इस कोर्स में पूरे 19 प्रोफेशनल कोर्सेज शामिल हैं जो कि लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ आपको मिलने वाले हैं, जिसके साथ आपको हमारा खूबसूरत सा ये एक्सेल मग, हमारा प्रीमियम माउस पैड जिस पर भी बहुत सारे शॉर्टकट कीज आपको प्रिंट करके मिलेंगे, एक फ्री ओटीजी और हमारा जो पेन ड्राइव है वो मिलेगा जो कि आपको लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ में मिलता है, जिस पर आपको कभी भी इंटरनेट की आवश्यकता नहीं होगी हमारे कोर्सेज को देखने के लिए। ये पेन ड्राइव चार डिवाइसेस पे काम कर सकता है, आपके पीसी पर, आपके मोबाइल फ़ोन पर, टैब पर और आपके एंड्रॉयड स्मार्ट टीवी पर। अब यहाँ पर इस समय अगर इस कोर्स को आप बाय करते हैं तो यहाँ पर 60% का डिस्काउंट चल रहा है, जिससे ये कोर्स आपको लगभग चार हज़ार रुपये का पड़ेगा। लेकिन अगर आप कूपन कोड यूज़ करते हैं जो अभी मैं आपको बताने वाला हूँ, तो आप में से पाँच लोगों को ये कोर्स केवल और केवल ढाई हज़ार रुपये में मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको कूपन कोड यूज़ करना है double nine P C double two और इसको यहाँ पे अप्लाई कर देना है।
जैसे आप कूपन कोड अप्लाई करेंगे तो आप देख रहे हैं ये कोर्स आपको केवल चौबीस सौ निन्यानवे यानी पच्चीस सौ रुपये का मिलेगा। तो जो भी पाँच लोग पहले ये कूपन कोड यूज़ करेंगे उनको इस कूपन कोड का फ़ायदा मिल जाएगा। सो ये हो गया ऊपर का इसका सेटिंग करना। अब इसके बाद में अगर आप साइड में देखोगे तो आपको तीन चीज़ें दिखाई देंगी, तीन टैब्स दिखाई देंगे। पहला इंसर्ट टैब, दूसरा पेज टैब और तीसरा थीम टैब। इन तीनों के बारे में बता देता हूँ। यहाँ पे अभी और भी इंफॉर्मेशन हमें डालनी है तो इन तीनों के बारे में आप समझ लीजिए। यहाँ से आप क्लिक करके एक टेक्स्ट बॉक्स को अपने वेबसाइट के अंदर यहाँ पे एंटर करा सकते हो। जैसे इस पर क्लिक करोगे तो एक टेक्स्ट बॉक्स यहाँ पे आ जाएगा। अब इस बॉक्स के अंदर आप कोई भी इंफॉर्मेशन अगर आपको देनी हो अपने वेबसाइट से रिलेटेड तो वो आप दे सकते हो। चाहे तो इसमें आप अपने आ, कोई भी सर्विसेज हो, कोई भी चीज़ हो, आपका स्लोगन हो, जो भी आप यहाँ पे डालना चाहो डाल सकते हो। दूसरा ऑप्शन मिलता है हमें इमेज का। तो जैसे आप क्लिक करोगे इमेज के ऊपर तो यहाँ पे सेलेक्ट और अपलोड का ऑप्शन आएगा। तो सेलेक्ट वाले सेक्शन में आप जाओगे तो सेम वही आ, सारी चीज़ें खुल जाएंगी। तो गूगल ड्राइव का ऑप्शन खुल जाएगा, माई यूआरएल का ऑप्शन खुल जाएगा, कोई यूआरएल से आप दे सकते हो और गूगल इमेज और फोटो से भी आप दे सकते हो। ये फोटो वही है जो आपके फ़ोन के अंदर पड़े होंगे इस वाली ईमेल आईडी पे। यहाँ से आप माई ड्राइव में जाके कोई भी एक इमेज सेलेक्ट करके यहाँ पे लगा सकते हो। ये ऑप्शन आता है एम्बेड का। अगर आपके पास कोई एच टी एम एल कोड है, अब ये थोड़ा सा अलग लेवल की चीज़ हो गई, तो अगर कोई एच टी एम एल कोड है और वो आप यहाँ पे डाल देते हो तो वो भी यहाँ पे आ जाएगा। ये इसका जो यूज़ है ना वो वीडियो डालने के लिए मैं बता देता हूँ आपको। आप यूट्यूब को ओपन कर लीजिए, मैं एक वीडियो का उदाहरण आपको देता हूँ और यहाँ पे हम चलिए ये जो हाथ से लिखे वाला नोट्स हमारा वीडियो है तो मैं सीधे सीधे वीडियो को यहाँ से ओपन करूँगा, मैं इसको यहाँ से पॉज कर दूंगा।
Sell online.
अब यहाँ पे आपको वीडियो के नीचे एक ऑप्शन मिलता है शेयर वाला, इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे एम्बेड कोड आपको मिल जाएगा। इस पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो ये कोड आपको मिलता है, इसे आप कॉपी कर लीजिए, वेबसाइट के ऑप्शन पे जाइए और यहाँ पे एम्बेड में जाके और ये कोड पेस्ट कर दीजिए और यहाँ से नेक्स्ट करिए। ठीक है, अब देखो ये वीडियो दिखने लग गया, इसको कर दीजिए इंसर्ट। तो जैसे आप इंसर्ट करोगे तो वीडियो आपके वेबसाइट पे आ जाएगा। तो अगर आपका एक YouTube चैनल है और YouTube चैनल के लिए भी आप वेबसाइट बना रहे हो तो फ्री में आप इस जो वीडियो को यहाँ पे इंसर्ट करा सकते हो। अब देखो यहाँ पे आप देख रहे हो कि एक फ्रेम और बना हुआ है, ये ब्लू कलर का काफ़ी बड़ा फ्रेम है जहाँ पे मैंने वीडियो डाला है। अब इस वीडियो को भी आप सेंटर में रख सकते हो। जैसे मैं इस वीडियो को माउस से ड्रैग करूंगा तो यहाँ पे देखो कुछ लाइन्स आपको दिख जाएंगी। ये लाइन क्या करेंगी कि ये जहाँ भी आप वीडियो को उठा के रखना चाहोगे इस पूरे फ्रेम के अंदर वहाँ आप रख सकते हो। चाहे तो सेंटर में रखना चाहो तो सेंटर में रख सकते हो और साइड में रखना चाहो तो साइड में भी रख सकते हो। अच्छा, इस फ्रेम का भी साइज आप यहाँ से छोटा बड़ा कर सकते हो कि आपको चाहिए कि इतने छोटे फ्रेम के अंदर वो वीडियो दिखाई दे तो भी दिखाई देगा, और इस फ्रेम का साइज आप अपनी मर्जी से इतना बड़ा भी कर सकते हो। तो फ्रेम का साइज भी आप घटा बढ़ा सकते हो। इस फ्रेम का कलर अगर आपको बदलना है तो यहाँ पे क्लिक करना है और ये सेक्शन का जो पूरा कलर है स्टाइल वन, ये देखिए चेंज हो गया, स्टाइल थ्री ये यहाँ पे चेंज हो गया। और इमेज अगर आपको इसके पीछे लगानी है, जैसे आपने बहुत सारे वेबसाइट्स के अंदर देखी होगी, तो भी आप लगा सकते हो। जैसे यहाँ से अगर मैं अपलोड करूँगा कोई भी इमेज को, मानो मैं ये वाला जो इमेज है ये इसके पीछे लगाना चाह रहा हूँ, तो आप देखो वो इमेज भी इसके पीछे आ गया, ऊपर यहाँ पे ये वीडियो आ गया। तो ये जो फ्रेम आपको पूरा दिख रहा है इसकी मदद से आप ये कर सकते हो। अब बाई चांस अगर आप इसको हटाना चाह रहे हो तो यहाँ से स्टाइल वन पे क्लिक करोगे तो वो जो पीछे वाला कलर है हट जाएगा। अब आता है ऑप्शन गूगल ड्राइव का। गूगल ड्राइव से आप क्या कर सकते हो, जैसे आप गूगल ड्राइव पे क्लिक करोगे तो गूगल ड्राइव के अंदर जो भी फाइल्स आपके जो फोटो होंगे, फाइल होंगे, डॉक्यूमेंट होंगे, वो सब आपको दिख जाएंगे। तो यहाँ पे मेरी एक पीडीएफ की मैगजीन है, मैं मैगजीन डेटा को ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पे ये मैगजीन है और अगर मैं इसको यहाँ पे लेकर आना चाह रहा हूँ तो भी लेके आ सकता हूँ। तो मैंने यहाँ पे क्लिक किया तो ये देखिए यहाँ पे सेलेक्ट हो गया, वन आइटम सेलेक्टेड और इंसर्ट। जैसे मैं इंसर्ट करूँगा तो देखो यहाँ पे मेरी जो पीडीएफ मैगजीन है वो आ जाएगी। तो देखो यहाँ पे एक और बहुत बढ़िया चीज़ होती है कि दो चीज़ भी एक फ्रेम के अंदर आ सकती हैं। आप सोचो कि इतनी बड़े स्पेस के अंदर केवल आप एक वीडियो लगा पाओगे, बिल्कुल नहीं, आप दो वीडियो भी यहाँ पे लगा सकते हो या दो फ्रेम भी लगा सकते हो। तो मैंने इसको साइड में खिसका दिया और ये वाले को उठा के देखो कितने आसानी के साथ मैं वेबसाइट को डिज़ाइन कर पा रहा हूँ अपनी मर्जी से, जैसे चाहे वैसे। इसको उठा के थोड़ा सा मैं फ्रेम छोटा कर दूंगा इसी के बराबर का। तो आप देखो एक साइड में वीडियो और एक साइड में मेरी पीडीएफ बुक, दोनों चीज़ आपको एक साथ में दिख रही हैं। ये मैंने लगाया है यूट्यूब से एम्बेड टूल की मदद से, ये मैंने लगाया है गूगल ड्राइव से, ये भी यहाँ पे मैंने इंसर्ट किया है। पीछे की बैकग्राउंड को अगर आपको बदलना है तो स्टाइल थ्री या स्टाइल टू पे जाके क्लिक कर दो। देखो इसके पीछे की जो बैकग्राउंड है वो हल्की ग्रे हो गई। अच्छा, ये सारी चीज़ें करने के बाद आपको प्रीव्यू देखना है, आपकी वेबसाइट कैसी दिखाई देगी। भाई जब लॉन्च होगी तो कैसी दिखेगी, तो प्रीव्यू पे क्लिक कर दो, यहाँ से आपको आपकी वेबसाइट दिख जाएगी। भाई जब भी ऑनलाइन जाएगी आपकी वेबसाइट तो इस तरह की दिखाई देगी। यहाँ पे देखो मेरी पीडीएफ जो मैगजीन है वो आ रही है और यहाँ पे मेरा जो यूट्यूब वीडियो है वो आ रहा है। आप जैसे चाहो प्ले कर सकते हो, यूट्यूब वीडियो को चाहो तो फुल स्क्रीन कर सकते हो, ये आपके ऊपर निर्भर करता है।
आज मुझे कुछ।
तो ये कंप्यूटर के अंदर ऐसी दिखाई देगी, टैबलेट के अंदर ऐसी दिखाई देगी और मोबाइल फ़ोन के अंदर ये जो वेबसाइट है वो ऐसी दिखाई देगी। सो ये आपके अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो फिलहाल के लिए अभी हम प्रीव्यू को यहाँ से ऑफ कर देते हैं और दोबारा से वेबसाइट के ऑप्शन पे चले जाते हैं। अब ये आपकी जो चार चीज़ें हैं वो क्लियर हो गई हैं कि टेक्स्ट बॉक्स कैसे लगाते हैं, इमेज कैसे इंसर्ट करते हैं, एम्बेड कैसे करते हैं, किसी को गूगल ड्राइव से कैसे हम यहाँ पे कोई भी पीडीएफ हो या कोई भी इमेज हो कैसे लगाते हैं। अब इसके नीचे आ जाता है कंटेंट ब्लॉक्स। ये क्या है? आपने बहुत सारी वेबसाइट्स के अंदर देख रखा होगा कि वो अपनी सर्विसेज को, अपने टीम मेंबर्स को और अपनी बहुत सारी चीज़ों को अलग-अलग इमेज के माध्यम से नीचे इंसर्ट करा देते हैं। अब मान लीजिए हमारी कुछ सर्विसेज हैं या हमारी कोई टीम है या हमारे कोई फाउंडर हैं, उनके बारे में हमें जानकारी देनी है तो हम इनका इस्तेमाल करते हैं। अब शर्मा जी की दुकान में ऐसी कुछ चीज़ें हो सकती हैं जिनके लिए हम यहाँ पे वीडियो और उनके पीडीएफ का कुछ भी सेक्शन हो सकता है जो हम यहाँ पे लगा सकते हैं। इसके बाद हम ले लेते हैं ये वाला ऑप्शन। अब शर्मा जी की कुछ सर्विसेज हैं, जैसे वो होम डिलीवरी करते हैं, उनके पास में पेमेंट के बहुत सारे ऑप्शन हैं, उनकी जो सर्विसेज हैं वो बहुत बढ़िया नीट एंड क्लीन सर्विसेज देते हैं या उनके प्राइस बहुत कम रहते हैं, ऑफर चलते हैं। तो उसके लिए हम यहाँ से एक कोई बॉक्स उठा के और यहाँ पे रख लेंगे। तो जैसे आप बॉक्स रखेंगे तो इस तरह का आपका एक ब्लॉक बन जाएगा। अब यहाँ पे आपको क्लिक करना है देखिए मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे देखो मुझे कितने सारे ऑप्शन मिलेंगे। पहला ऑप्शन मुझे मिल जाएगा फाइल को अपलोड करने का, दूसरा इमेज सेलेक्ट करने का, गूगल ड्राइव पे अगर आपकी कोई इमेज, फोटो, वीडियो कुछ भी पड़ा है तो वहाँ से अपलोड करने का, यूट्यूब का ऑप्शन मिल जाएगा, कुछ वीडियो के बना के आप अपने शॉप का आप कोई वीडियो यहाँ पे डालना चाह रहे हो तो वो भी आपको मिल जाएगा, कैलेंडर मिल जाएगा आपको यहाँ पे और मैप मिल जाएगा। तो अगर आप अपने वेबसाइट के माध्यम से अपने कस्टमर्स को अपनी लोकेशन दिखाना चाह रहे हो तो मैप का इस्तेमाल कर सकते हो। सो यहाँ से मैं एक इमेज अपलोड करूँगा और मैं यहाँ पे डालूँगा कि भाई हमारे यहाँ पे फ्री होम डिलीवरी होती है। सो यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा अपलोड के ऑप्शन पे और यहाँ पे मैं फ्री डिलीवरी का जो मेरा फ़ोटो है उसको मैं अपलोड कर दूँगा। और यहाँ पे मैं नीचे यहाँ पे या तो हिंदी में या इंग्लिश फॉन्ट में किसी में भी यहाँ पे टाइप कर दूँगा। तो यहाँ पे मैंने टाइप कर दिया है फ्री होम डिलीवरी और इसको मैं जैसे चाहूँ वैसे बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन कुछ भी कर सकता हूँ। इस पर अभी अगर मैं कोई लिंक लगाना चाह रहा हूँ तो मैं लगा सकता हूँ। इसके नीचे अगर फ्री होम डिलीवरी के बारे में आपको कुछ भी लिखना है तो आप लिख सकते हो। जैसे कि अगर आपको लिखना है कि पाँच सौ रुपये से ज़्यादा की कोई शॉपिंग करता है तो उसको फ्री होम डिलीवरी मिलेगी। तो यहाँ पर आप लिख सकते हो पाँच सौ रुपये से ऊपर की शॉपिंग पर फ्री होम डिलीवरी की जाएगी। तो नीचे आप कंडीशन डाल सकते हो इस तरह से, ठीक है। मैंने यहाँ पे लिख दिया है। अब आपकी कोई और सर्विस है जिसके बारे में आप जानकारी दे सकते हो। अब मान लीजिए यहाँ पर कोई मेंबरशिप प्लान भी है तो उसके लिए भी आप यहाँ पे कोई भी फ़ोटो अपलोड कर सकते हो। तो जैसे यहाँ पे मैं मेंबरशिप प्लान के लिए एक फ़ोटो अपलोड कर देता हूँ और यहाँ पे मेंबरशिप प्लान टाइप करके इसको भी मैं बोल्ड कर दूंगा। और नीचे इसकी भी अगर कोई कंडीशन आप देना चाहते हो कि भाई एक साल की जो फ्री मेंबरशिप है वो मिलेगी कस्टमर्स को, इस तरह से। अब यहाँ पे जैसे आपकी एक और सर्विस है, जैसे आपके यहाँ कार्ड पेमेंट की सुविधा है तो वो भी आप यहाँ पे दे सकते हो। तो यहाँ पे भी अगर हमारे पास कार्ड पेमेंट है तो हम यहाँ पे दे सकते हैं। सो इस तरीके से देखिए अभी हमने ये कुछ यहाँ पे जो शर्मा जनरल स्टोर का जो पेज है वो बनाया है। सो ये हो गया हमारा कंटेंट ब्लॉक वाला ऑप्शन। इसके बाद में यहाँ पे नीचे जब आप आएंगे तो आपको बहुत सारी चीज़ें मिलने वाली हैं। यहाँ पे आपको टेबल ऑफ कंटेंट मिलेगा, इमेज का स्लाइड शो अगर आपको बनाना है तो आप लगा सकते हो। स्लाइड शो आपको लगा के मैं दिखा देता हूँ। यहाँ से सिर्फ उठा के आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको दो तीन इमेज अपलोड करनी है इस तरह से। मैं यहाँ पे ये सारी इमेजेस अपलोड कर देता हूँ। तो ये इमेजेस यहाँ पे आ गई और इंसर्ट। तो अभी आप देख रहे हो कि यहाँ पे एक स्लाइड शो जैसा बन जाएगा। इसको पकड़ के हम थोड़ा सा खींच देते हैं, ये देखो इस तरह से। अब मैं जब इसका प्रीव्यू आपको दिखाऊंगा इस तरह से, तो आपको यहाँ पे ये जो स्लाइड शो है नीचे वो चलता हुआ दिखाई देगा। ये देखिए, तो यहाँ पे ये जो स्लाइड शो है वो भी आ गया है। दोबारा से बैक जाएंगे। अब देखो यहाँ पे इसके अलावा आपको ऑप्शन मिल जाता है मैप का। अब आपको अपने स्टोर की लोकेशन यहाँ पे लगानी है, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है मैप वाले ऑप्शन पे और यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिखाई देंगे, एक मैप और एक माई मैप। अब मैप पे आप कोई भी एरिया को जूम कर लीजिए, कंट्रोल का यूज़ करना पड़ेगा आपको कहीं भी जूम करने के लिए। ये देखिए इस तरह से।
अब मान लीजिए आपका जो शॉप है वो लखनऊ के अंदर या दिल्ली के अंदर किसी भी जगह पर है, जहाँ भी आपका हो, तो उस एरिया को आप जूम कर लीजिए। तो मैंने वो एरिया जूम कर लिया है और यहाँ पे जहाँ पे भी आपको अपना लोकेशन सेट करना है, अपने कस्टमर्स को बताना है, वहाँ पे ड्रॉप और प्लेस मार्क पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे ले जाके छोड़ देना है। अब देखिए मैंने ये जो प्लेस मार्क है वो यहाँ पे छोड़ दिया है और इसको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। आप देखो कि यहाँ पे आपका जो मैप है वो आ जाएगा। अब जैसे ही आपका कस्टमर इस मैप पे क्लिक करेगा तो उसको आपके स्टोर की जो लोकेशन है वो मिल जाएगी। इसके बाद यहाँ पे अगर आप चाहो तो अपने वर्किंग आवर्स भी दे सकते हो। वो देने के लिए आपको यहाँ पे सिंपली क्या करना है, एक टेक्स्ट बॉक्स और इंसर्ट कराना है। ये टेक्स्ट बॉक्स को उठा के मैं यहाँ पे रख सकता हूँ। यहाँ पे देखो ये मैंने यहाँ रख दिया। अब मैं यहाँ पे अपने जो वर्किंग आवर्स हैं वो मैं डाल दूंगा जो मैंने पहले से रखे थे। तो देखो यहाँ पे हमारे वर्किंग आवर्स आ गए, यहाँ पे हमारा मैप आ गया। इसके अलावा भी अगर आपको कोई इन्फॉर्मेशन देनी है तो बस आपको यहाँ से उठा के वो सारी चीज़ें रखनी है। तो यहाँ पे अभी जो हमने website बनाई है वो सिंगल एक पेज की बनाई है। अगर आपको इसमें कोई और पेज ऐड करना है तो आपको जाना है यहाँ पे पेज वाले ऑप्शन पे, इस पर क्लिक कर देना है। अभी आप देख रहे हो फिलहाल के लिए यहाँ पे एक होम पेज दिखा रहा है। तो यहाँ पे आपको एक नीचे प्लस का आइकन मिलेगा। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे new page, new link, new page embed और न्यू मेन्यू सेक्शन का ऑप्शन मिलेगा। आपको सिंपल न्यू पेज पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप कोई भी इंफॉर्मेशन दे सकते हो अपना एक और नया पेज बना के। तो यहाँ पे एक मैं पेज बना देता हूँ कॉन्टैक्ट अस के नाम से। इसे मैं जैसे डन करूँगा तो आप देखो यहाँ पे होम और यहाँ पे कॉन्टैक्ट अस दिखाई दे रहा है। अगर आपको एक और पेज बनाना है अबाउट अस के नाम से तो भी आप बना सकते हो। उसके लिए सिंपल आपको यहाँ पे प्लस पे क्लिक करना है और यहाँ पे अबाउट अस टाइप करके डन कर देना है। तो आप देखो ये पेज हो गया कॉन्टैक्ट अस, ये पेज हो गया अबाउट अस और ये पेज हो गया होम। तीन पेज आपके यहाँ पे हमने बना दिए और ये तीनों पेज अपने आप यहाँ पे सेट हो जाएंगे। अब यहाँ पे जैसे आप इसका प्रीव्यू देखोगे तो देखो कुछ प्रीव्यू आपको इस तरह का दिखाई देगा। हमने सबसे ऊपर एक इमेज लगाई थी, नाम लिखा था, उसके नीचे हमने एक सेक्शन बनाया जिसमें हमने यहाँ पे वीडियो लगाया, एक पीडीएफ बुक लगाई, उसके नीचे हमने अपनी जो सर्विसेज हैं वो लगाई। हाँ, इसके ऊपर अगर आप लिखना सकते हो हमारी अन्य सुविधाएं तो वो भी आप एक टेक्स्ट बॉक्स लगा के लिख सकते हो। उसके नीचे हमने एक स्लाइड शो बनाया, अपने स्टोर के जो फोटोग्राफ थे वो हमने लगाए। उसके नीचे हमने यहाँ पे गूगल मैप लगाया और अपनी कुछ जो वर्किंग आवर्स हैं वो लिखे। अब देखो अगर कोई ये सारी चीज़ें करने के बाद भी आपको कुछ एंटर और करना है तो इंसर्ट के सेक्शन पे जाके सिंपल यहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स को एंटर करा दो। ये मैंने क्लिक किया और देखो यहाँ पे आ गया। तो यहाँ पे आप लिख सकते हो हमारी सुविधाएं इस तरह से, और इसको आप चाहो तो डबल क्लिक करके आप बोल्ड करा लो, इसको सेंटर कर दो यहाँ से इस तरह से, और इसका साइज़ भी आप बड़ा कर सकते हो। देखो ये मैंने साइज़ बड़ा कर दिया। इसका कलर अगर आपको चेंज करना है, जो पीछे हमने पूरा सेक्शन ऐड कराया है, तो यहाँ से आप स्टाइल थ्री को सेलेक्ट कर लो तो किस तरह से कलर चेंज हो जाएगा। अब बस आपकी जो पूरी website है वो कंप्लीट हो चुकी है। मैं मान लेता हूँ लगभग लगभग ये वीडियो बहुत बड़ा हो गया है।
अगर आपको ये सारा कॉन्सेप्ट अच्छा लगा हो, आपको ये website बनाना अच्छा लगा हो, तो एक पूरा डेडिकेटेड एक घंटे का वीडियो भी मैं इसके ऊपर आपको बना के देख सकता हूँ। सारी चीज़ें आपको बारीकी से मैं यहाँ पे बताऊँगा। तो नीचे कमेंट करके बताना अगर यहाँ तक वीडियो देख लिया है और इससे भी ज़्यादा आप इसके बारे में जानना चाहते हो तो सो मुझे बता दोगे तो मैं एक वीडियो बना दूंगा। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा पब्लिश करने का। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे एक ये डायलॉग बॉक्स ओपन होगा जहाँ पे आपके वेब एड्रेस आपसे पूछा जाएगा। तो ये वेब एड्रेस क्या होता है, ये वही डोमेन नेम होता है जो मैंने आपको शुरुआत में बताया था। तो यहाँ पे चूंकि सारी चीज़ें हम फ्री में यूज़ कर रहे हैं, डोमेन नेम का भी हम एक रुपया नहीं दे रहे हैं, तो गूगल अपना नाम थोड़ा सा आगे रखेगा। तो यहाँ पे जो डोमेन नेम होगा आपका वो होगा sites dot Google dot com slash view और स्लैश शर्मा जनरल स्टोर। अच्छा, यहाँ पे आप अगर आप कुछ भी चेंज करना चाहो शर्मा जनरल स्टोर के बजाय तो वो भी आप कर सकते हो। अगर आपको अपना कस्टम डोमेन लेना है तो उसके लिए आपको चार्ज देना पड़ेगा। यहाँ से जाके आप अपना कस्टम डोमेन भी ऐड करा सकते हो। तो यहाँ पे नीचे पूछेगा कि who can view my website, तो कौन-कौन मेरी website को देख सकता है। अगर सभी लोगों के लिए पब्लिक के लिए खुला रखना चाह रहे हो तो यहाँ पे एनीवन को सेलेक्ट रहने दो, कुछ मत करो। इसको नाम को बदलना चाह रहे हो तो बदल दो, कोई दिक्कत नहीं है। जो नाम बदलोगे वो नाम आपको याद रखना पड़ेगा। और यहाँ से सिंपली इसको पब्लिश कर देना है। तो जैसे आपकी website पब्लिश होगी वो ऑनलाइन आ जाएगी। अब देखो आपकी website आपको दिखेगी कैसे। तो website को देखने के लिए क्या करना है, आपको पब्लिश वाले सेक्शन पे जाना है, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे व्यू पब्लिश्ड website के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। तो देखो जो मैंने एड्रेस बताया था आपको वही एड्रेस आपको यहाँ पे दिखाई देगा, site dot Google dot com slash view slash Sharma general store slash home, क्योंकि हम होम पेज पे हैं। अब जैसे कॉन्टैक्ट अस पेज पे होते तो कॉन्टैक्ट अस पेज यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा और अबाउट अस पेज पे जैसे हम आएंगे तो अबाउट अस आ जाएगा। ये अभी ब्लैंक है, आप जैसे चाहो वैसे इनको एडिट कर सकते हो, अपना नाम पता एड्रेस अपने बारे में बहुत सारी जानकारी दे सकते हो। यहाँ पे आपको सर्च का ऑप्शन मिल जाएगा जो अलग-अलग पेजेस पे आपकी दी हुई जानकारी को सर्च करेगा। अब ये एड्रेस आपको किसी को शेयर करना है तो शेयर करने का सिंपल तरीका है, इसको कॉपी करो। अब जहाँ चाहे वहाँ, जिसको चाहे व्हाट्सएप पे, आप जिस भी जगह चाहे इसको शेयर करा सकते हो और कस्टमर को अपना ये जो वेब पेज है वो दिखा सकते हो। तो आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा और अगर आप इसका कंप्लीट प्रोफेशनली वीडियोस देखना चाह रहे हो तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। एक घंटे का, डेढ़ घंटे का एक वीडियो बनेगा क्योंकि बहुत सारे ऑप्शन हैं, मैं आपको ज़रूर बना के बताऊंगा। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।